What's up everyone, welcome once again to Smart Kicks and this channel is all about sneakers. आज के वीडियो में Jordan four military blue को लेसिंग कैसे करनी है बहुत ही इजी तरीके से बताऊंगा, कैसे स्टाइलिश दिखेंगे आपके लेसेस और ये जो लास्ट में लेस के लूप्स रह जाते हैं जो आपको टाई करना पड़ता है, I know very irritating, उसका भी एक हैक बताने वाला हूं, तो मिस आउट मत करना, वीडियो को लास्ट तक देखना, because मैं ये भी बताने वाला हूं कि लेसेस की लेंथ कितनी होनी चाहिए। अगर आपके पास मान लो ये लेसेस नहीं है या आपके एग्जिस्टिंग लेसेस खराब हो गए हैं तो कितने सेंटीमीटर के लेसेस खरीदोगे, कहां से खरीदना पड़ेगा, पूरा गाइड है। If you are visiting my channel for the first time, let me tell you that the best sneaker steal deals, best sneaker drops और sneakers के बारे में ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको सिर्फ smart kicks पे मिलेंगी, तो कंसिडर सब्सक्राइबिंग। और अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है, दिल से thank you so much. So now let's get straight into this video where I tell you how to style up your laces on Jordan four military blue. So सबसे पहले ये लेस एक सौ पचास सेंटीमीटर की लेस है। मैं ये भी आप लोगों को बताना चाह रहा था कि ये स्टाइलिंग सिर्फ जॉर्डन फोर पर ही नहीं, इनफैक्ट आप किसी भी जॉर्डन पे कर सकते हो। कोशिश करना कि एक सौ बीस या एक सौ पचास सेंटीमीटर की एटलीस्ट लेस लेंथ रहे। कहां से ये लेसेस खरीद सकते हो वीडियो के लास्ट में भी मैं बताने वाला हूं, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक्स चेक कर लेना। Now starting off, सबसे पहले लेस को इक्विडिस्टेंट कर लो और मैं यहां पर क्राउन के थ्रू लेसेस को इंसर्ट करूंगा, एक बार इस साइड से और एक बार इस साइड से। मैं इक्विडिस्टेंट लेसेस को पुल करना शुरू करूंगा। Look at this. अभी ऑब्वियसली लेसेस थोड़ा ऐसे अनऑर्गेनाइज्ड हो जाते हैं, बट यहां पर आप उसको फ्लैट करके ऑर्गेनाइज तरीके से अंदर पुल इन कर सकते हो। सामने से एकदम फ्लैट दिखने चाहिए, तभी आपका जो पूरा लेसिंग का स्टाइल है वो सक्सेसफुल होगा। अब मैं इसको बहुत ज्यादा ऐसे कसूंगा नहीं, बहुत टाइट नहीं करूंगा, इसको थोड़ा सा लूज रखूंगा। लुक एट this, हल्का सा लूज रखूंगा। सो, सबसे पहले हम यहाँ पर इस लेस को लेंगे और ऊपर से लेकर आऊंगा मैं, नीचे से नहीं डालना है, ध्यान रखना, ये बहुत सारे लोग गलती करते हैं। ऊपर से लेकर आऊंगा मैं यहाँ से, और ऊपर से लेकर आने के फायदे आपको लास्ट में दिखाई देंगे। और यहाँ से इसको अगेन this side, मैं इसको भी यहाँ से ऊपर से लेकर आऊंगा। ये एकदम ऑर्गेनाइज तरीके से और फ्लैट लेसेस आती हैं ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना हो। देखिए कितना ब्यूटीफुल लगेगा ये धीरे धीरे जैसे जैसे बिल्ड होने लगेगा। अभी हमारा फर्स्ट लेयर बिल्ड हुआ है। ये वाली लेस को पहले लेकर आऊंगा ताकि ये नीचे रहेगी और ये हमेशा ऊपर रहेगी। और let me do that again. इस लेस को मैं ऊपर से पास करूंगा थ्रू the crown again, ताकि हमारी जो सीक्वेंस है वो बनी रहे। This is very important guys. एक बार बेस सही बन गया आगे आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये देखिए कैसा ब्यूटीफुल लग रहा है, पैटर्न क्रिएट हो रहा है यहाँ पर। गाइस यहां से अगेन मैं ये वाली लेस को लूंगा आगे और इसको सबसे पहले इंसर्ट करूंगा। Okay, and this one will go again from the top.
Look at this, कैसे पैटर्न प्रिपेयर हो रहा है। This side of the lace first, so I will again pass it from here. दिख रहा है आप लोगों को? I hope ये विजिबल होगा। Again I will keep this lace aside on the front, hold this, bring it from the top and create the top pass. And again holding on to this, I'm going to pass it from the top side, keep it straight and this way. Look at this, how beautiful it looks guys. Again now keeping it straight in front, इसको पकड़ेंगे, यहाँ पे फिर से टॉप से लेके पास करेंगे, again creating the same pattern and once again from here, यहाँ पे थोड़ा सा रिंकल क्रिएट हो गया है, so we'll fix this up. Here it is, look at this, बढ़िया दिख रहा है गाइस। ओके, मुझे कमेंट करके बताओ while you watch this, comment करके बताना कैसा लग रहा है ये पैटर्न। अब देखिए, अब मैं ऑलमोस्ट टॉप तक आ चुका हूं गाइस, तो मैं थोड़ा सा लूज करना शुरू करूंगा because I don't want a lot of extra lace. आप देख रहे हो कितनी एक्स्ट्रा लेस बची हुई है। We also have to leave the laces एकदम रिलैक्स्ड यहाँ पर ताकि वो स्टाइलिश दिखे, इसलिए थोड़ा सा मैं इसको रिलैक्स करते हुए नीचे जाऊंगा। But now when I come here, इस लेस को मैंने यहाँ पर रखा और इस लेस को अब यहाँ पर एक फाइनल क्राउन है, ये क्राउन के थ्रू पास किया मैंने और इस क्राउन के थ्रू पास करते हुए ये लेस को टॉप से मैं लेकर आ रहा हूँ and I will be passing it like this, yes. और इस लेस को भी यहाँ से मैं ऐसे लाऊंगा क्राउन के थ्रू और पास it here. सो यहाँ पर हमारे पास अभी लेस की इतनी लेंथ बची है। टॉप थ्री रिबिट्स होते हैं। अब मैं थ्री रिबिट्स में से दो ही यूज करता हूँ, थर्ड वाले को मैं तभी यूज करता हूँ जब मेरे को लेस बहुत ज़्यादा रिलैक्स तरीके से पहननी होती है। So once again I will keep this straight and now I will go through this and pass it like this, and again this one from here pass it through this to this, right? All right, look at this guys. So this is how it looks right now. I'm going to put this shoe on my feet and show you how it looks. So guys, we are all set to try these lace styling on feet. So आप देख सकते हो जो हमने स्ट्रक्चर बनाया था वो एकदम प्रॉपरली फिट हो गया है। अब थोड़ा सा मैं इसको हल्का सा पुल कर लूँगा, बहुत ही ईजी तरीके से। देखिए मैं यहाँ पे पुल करते हुए ऊपर आ रहा हूँ सो that मैं इसका स्ट्रक्चर भी मेंटेन रखूँ और दिखने में भी ये ख़राब ना दिखे। Look at this. Now the best part about Jordan four Military Blues are they are they will offer you a snug fit. Like एकदम ग्लव जैसा फिट आ जाता है, बहुत ही कंफर्टेबल रहता है। सो comfort के मामले में Jordan four Military Blues are absolutely great. Sizes is true to feet. आप अगर एट you के पहनते हो तो एट you के ही ऑर्डर करो, no need to go up और down on the sizing. Now this much lace is left and now I just tie the laces like this here, you know, any normal knot, and the moment I do it, I will push it behind the tongue and that's it. Look at this.
and just push it inside and that will be hidden. So this is your final look of your sneaker. Let me show you guys. And guys, that's how easy it is to set up this clean looking stylish lace pattern on your Jordan four Military Blue. Honestly, Jordan four के लिए ही नहीं, कोई भी sneaker हो आपके पास, महंगा, सस्ता, high ankle, mid ankle, sports shoes, आप किसी भी स्नीकर पे या शू पे ऐसा लेस पैटर्न सेटअप कर सकते हो। ये काफी इजी ट्यूटोरियल था to be honest. So step by step देखोगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। मैं और भी ऐसे लेस स्टाइलिंग वाले ट्यूटोरियल्स लाने वाला हूं, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो। You can also follow me on Instagram, जहां पर we are already more than eighty-five thousand followers. So I hope you like the content there also, because वहां पर मैं कुछ क्विक वीडियोस डालता हूं related to sneaker steal deals, कौन से स्टोर में, किस सिटी में बेस्ट डील्स मिलेंगी, कहां पे ब्रांडेड sneakers खरीद सकते हो, रियल और फेक में डिफरेंस कैसे पता करना है, ये सब पता कर सकते हो गाइस। तो consider following on Instagram also. Till my next video, you guys stay fit and keep watching Smart Kicks.